YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के तृतीय वर्ष संघ शिक्षा वर्ग के समापन समारोह को संबोधित किया। वहीं से पहले सर संघ संचालक मोहन भागवत ने भी स्वयं सेवकों को संबोधित किया। दोनों ने अपने भाषणों में एक जैसी बातें कही। दोनों ने अपने भाषणों में शांति का संदेश दिया, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की बात कही। दोनों के भाषणों को एक दूसरे की कॉपी कहा जाना बिल्कुल गलत नहीं होगा। प्रणब मुखर्जी ने अपने भाषण में स्वतंत्रता आंदोलन और अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी के योगदान का भी जिक्र किया है। पूर्व राष्ट्रपति और सर संघ संचालक के भाषण में सबसे बड़ी समानता ये देखने को मिली कि दोनों ने कहा कि सभी भारतीय एक हैं, भारतीय राष्ट्रवाद धर्म, जाति और क्षेत्र सबसे ऊपर है।
वास्तव में एक स्वाभाविक नित्य क्रम में होने वाला ये प्रसंग है। उसके पक्ष में और विपक्ष में जो चर्चा होती है उसका कोई अर्थ नहीं है। ये प्रतिवर्ष जैसे होता है वैसे होता है, वैसा ही हुआ है। उनको कैसे बुलाया और वो क्यों जा रहे हैं, ये चर्चा निरर्थक है। संघ संघ है, डॉक्टर प्रणब मुखर्जी डॉक्टर प्रणब मुखर्जी है और रहेंगे। भारत की धरती पर जन्मा प्रत्येक व्यक्ति भारत पुत्र है। इस मातृभूमि की निस्सीम भाव से भक्ति करना उसका काम है और जैसे जैसे उसको समझ में आता है, छोटे तरीके से बड़ी तरीके से सभी लोग ऐसा करते हैं। चार ही प्रकार भारतवर्ष में है, पराया कोई नहीं है, दुश्मन कोई नहीं है, सबकी माता भारत माता है, सबके पूर्वज समान है चालीस हजार वर्षों से, ऐसा डीएनए का विज्ञान आज कहता है। सबके जीवन के ऊपर भारतीय संस्कृति के प्रभाव स्पष्ट रूप से देखने को मिलते सर्वत्र। संघ ने यही विचार किया है, संघ सबको जोड़ने वाला संगठन है। समाज में संगठन संघ को नहीं करना है, समाज का ही संगठन संघ को करना है।
As Gandhiji explained, Indian nationalism was not exclusive, nor aggressive, nor destructive.
It was this very nationalism that Pandit Jawaharlal Nehru so vividly expressed in the discovery of India, and I quote, I am convinced that nationalism can only come out of the ideological fusion of Hindu, Muslims, Sikhs, and other groups in India. That does not mean the extinction of any real culture, cultural or of any group, but it does mean a common national outlook to which other matters are subordinated, unquote.